प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री के लाख निर्देशों के बाद भी नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया के जिम्मेदार अधिकारी सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। हाल ये है कि सुल्तानपुर में अयोध्या प्रयागराज बाईपास पर सवा साल में दो बार बन चुका गोमती नदी का पुल एक बार फिर जर्जर हो चुका है। पुल जगह जगह से दरक चुका है और गर्डर भी टूट चुका है, जिसे गोमती नदी पुल पर आवागमन रोक दिया गया है। दरअसल ये मामला है अयोध्या प्रयागराज बाईपास पर टांटिया नगर चौराहे के पास स्थित गोमती नदी पुल का। नवंबर 2022 के बाद मई 2023 में जर्जर हो चुके इस पुल की लाखों खर्च कर मरम्मत कराई गई थी, लेकिन नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया में भ्रष्टाचार इस कदर हावी रहा कि आठ महीने भी नहीं बीते और एक बार फिर तीसरी बार पुल दरक गया और इसमें लगा लोहे का गर्डर भी टूट गया। पुल जर्जर होने की जानकारी स्थानीय लोगों ने जिलाधिकारी को दी, जिसके बाद एक बार फिर पुल पर आवागमन पूरी तरह से रोक दिया गया है। गौरतलब हो कि अयोध्या में राम मंदिर बन जाने से प्रतिदिन हजारों छोटे बड़े वाहनों का आवागमन होता है। इनकी माने तो अभी कुछ महीने पहले ही इसकी मरम्मत हुई थी, लेकिन इस कार्य में इतनी बंदरबाट हो गई जिसके चलते पुल इतनी जल्दी जर्जर हो गया। वहीं गोमती पुल के गर्डर टूटने की खबर जब जिला प्रशासन को लगी तो हड़कंप मच गया। आनन फानन में पुल पर आवागमन रोक दिया गया, जिसके चलते अयोध्या और आजमगढ़ आने जाने वाले राहगीरों की परेशानी बढ़ गई है। अब उन्हें सुल्तानपुर नगर से होकर जाना पड़ रहा है, जिसके चलते घंटों जाम में फंसने से लोग परेशान हैं। वहीं जिला प्रशासन की माने तो मरम्मत का कार्य शुरू करवा दिया गया है और अगले हफ्ते कार्य पूरा होने की संभावना है। StreetBuzz के लिए सुल्तानपुर से लालजी की रिपोर्ट।
ये जो टाटिया नगर का पुल है, इसमें थोड़ी दरारें आ गई थी और इसका जो संज्ञान था हमने शुक्रवार की रात को लिया था, जिसके चलते इमीडिएटली वहाँ पे रूट डाइवर्जन लगा दिया गया था और सभी लोगों को इन्फॉर्म भी कर दिया गया था।
सर सर अभी सर राइट सर मैं अभी अभी देख पा रहा हूँ सर।
हमने immediately next morning itself team को रवाना कर दिया था, जिन्होंने जाकर के पूरी जाँच पड़ताल की। इमीडिएटली उसके ऊपर काम लगा दिया गया है। हमें इसमें एक संपूर्ण आख्या आज शाम तक मिल जाएगी और जैसा हमें अभी इंजीनियर्स बता रहे हैं कि शायद अगले हफ्ते तक पुल, ये पुल हमारा फिर से चालू हो जाएगा।
यस सर बिल्कुल sir. Thank you for writing sir. जी बिल्कुल सर बिल्कुल बिल्कुल सर।